नमस्कार मैं हूँ माया माया इस प्रिफेक्ट रुसवई में आपका स्वाकत है आज हम बनाने जा रहे हैं देशी टिंडे की सब्जी और यह सब्जी एदम सिंपल तरीके से हम बनाएंगे यह राजस्तान की ब्रपूस पेसल सब्जी है यह हम चटपटी सब्जी बनाएंगे इसको अच्छे से वोस कर लिया है और इसको हम पिलर की साइटा से इसको छील लेंगे इनको चैसे छील लिया है अब इसके एक जैसे हमें छोचे टुकड़े करने हैं ऐसे लंबे लंबे हमें इसकी कटिंग करनी है टेंडे को मैंने अच्छे से कट कर लिया है अब हम लेंगे छोटे पास प्याज तो इसको मैंने अच्छे से छील लिया है और अच्छे से हमें वोस भी कर लिया है और इसके हम छोड़ छोटे एकदम टुकड़े करेंगे मैंने प्याज को चोटी चटी टुकडों में कट कर लिया है अब हमने ये इस पिर कड़ाई रखती है और इसमें बड़े दो चमस हमने ओय जाल दिया है और इसके गरम होने से अब इसमें हम जीरा एड़ करेंगे और जीरा चिटने के बाद हम इसमें प्याज एड़ करेंगे जीरा चिटने लग गया है अब इसमें हम प्याज डालेंगे देए और प्याज को इसमें ब्राउन होने तक दितbullet करेंगे और गस मा हम इसमें इच्टम मीडियम लखना हैं हमारी प्रप्यक्ट रष ही में घ्रश हैं हमारे जो प्रप्यक्ट रसोई मेरे जो भी हम रेसिपी बनाते हैं ये आप गर्पे जरोल करना कि देखना अब इसमें हम डालेंगे हाथी चमाच, हाथी पाउडर, एक चमाच नमक, एक चमाच लाल मिर्स पाउडर, एक चमाच दन्या पाउडर, इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें मसाले की अच्छे से शिकाई हो गई है, तो इसमें हम दो बड़े चमाच, अब हमें जो अच्छे जो कटिंग की थी तिंडेगी वो इसमें एड कर देंगे, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हमें गेस कब लें हमें लोग पे रखना है और हमें दस पंदरा मिंट के लिए डखकन लगा के छोड़ देंगे यह देखिए अब हमारी तस पंदरा मिंट हो गई है अब हम देखते हैं कि हमारी इंडे की सब्जी बनके त्यार हो गई है क्या यह देखिए फ्रेंड यह हमारी सब्जी अच्छे से त्यार हो गई है अब इसमें हम डालेंगे हम चूर पाउडर लिया है और आधा चूटा चमज गरभ मसाला अब इसको हम अच्छे से मिक्स तरेंगे और यह देखिए फ्रेंड हमारी कितनी अच्छी यह इंडे की सब्जी ट्याय हुई है अगर आप इस तरीके से गरपे सब्जी बनाएंगे तो आप दो रोटी की जगा चार रोटी खाएंगे और चोटे बड़े सब्जी को बहुत पसंद करेंगे और हमारे वीडियो देखिए आप इस गरपे जरूर ट्राइए करना और आपको हमारा वीडियो अगर अच्छा अगर आपको अच्छा लगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर जूर बताना थेंक यू बाइबाई